क्या आपको लगता है कि छोटी छोटी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करने से ज़्यादा लॉन्ग टर्म में ज़्यादा वेल्थ क्रिएट होती है? तो फिर तो आप डेफिनेटली smallcapfunds में इन्वेस्टमेंट करना चाहते होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम smallcapfunds के बारे में जानेंगे और देखेंगे top three smallcapfunds कौन से हैं और यदि मुझे इन्वेस्टमेंट करना होगा तो मैं किस फंड में इन्वेस्टमेंट करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Small cap fund equity mutual fund की ऐसी कैटेगरी है जो स्मॉल कैप स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करती है। स्मॉल कैप स्टॉक्स कौन से होते हैं? स्टॉक मार्केट में लिस्टेड 250, टॉप 250 स्टॉक्स को छोड़कर बाकी जितने भी स्टॉक होते हैं स्मॉल कैप स्टॉक्स में आते हैं। ये जो स्मॉल कैप स्टॉक्स होते हैं छोटी कंपनियां होती हैं, इमर्जिंग कंपनीज होती हैं और ऐसा माना जाता है कि जो कंपनियां छोटी होती हैं उनमें फ्यूचर में ग्रोथ पोटेंशियल वेरी हाई होता है और साथ ही साथ रिस्क भी बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए जो smallcapfunds होते हैं बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल होते हैं, कई बार दो दो तीन तीन साल तक इनके रिटर्न्स नेगेटिव रहते हैं। तो इसीलिए यदि हमारी रिस्क प्रोफाइल अच्छी है, हमारी रिस्क कैपेसिटी अच्छी है और हम किसी लॉन्ग टर्म गोल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, कम से कम आठ साल दस साल लंबे लॉन्ग टर्म गोल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो फिर हम इन smallcapfunds में इन्वेस्टमेंट कंसिडर कर सकते हैं। और ऐसे केस में हम अपनी एसेट्स का टेन टू ट्वेंटी परसेंट हिस्सा भी इसमें एलोकेट कर सकते हैं। हमारी top three smallcapfunds की लिस्ट में जो पहला फंड है canara robeco smallcap fund. इस फंड का इंसेप्शन 2019 में हुआ था, मतलब ये थोड़ा नया फंड है। इस फंड का ए यू एम 2500 करोड़ है। और जब भी हम smallcapfunds में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें उसका ए यू एम जरूर देखना चाहिए, क्योंकि स्मॉल कैप जो कंपनियां होती हैं बहुत छोटी कंपनी होती हैं, इनमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती है। इसीलिए यदि किसी फंड का ए यू एम बहुत हाई है तो ऐसे में वो फिर लॉन्ग टर्म में उतने ज़्यादा रिटर्न डिलीवर नहीं कर पाएगा। इसका एक्सपेंस रेशियो 2.16% है, जो कि इंडस्ट्री एवरेज के लगभग बराबर ही है। टॉप सेक्टर सेक्टर वाइज एलोकेशन देखें टॉप सेक्टर्स में तो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में 8.79%, कैपिटल मार्केट में 8.77%, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में 8.27%, फाइनेंस में 6.72% और ट्रांसपोर्ट सर्विसेज में 5.49% का एलोकेशन है। नंबर ऑफ स्टॉक देखें तो 66 स्टॉक का डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है। टॉप फाइव स्टॉक्स में वेटेज 12.5% है, टॉप 10 स्टॉक्स में वेटेज 22.88% है और टॉप थ्री सेक्टर्स में वेटेज 14.9% का है। मार्केट कैप वाइज एलोकेशन देखें तो लार्ज कैप स्टॉक्स में 4.58%, मिड कैप स्टॉक्स में 21.31% और स्मॉल कैप स्टॉक्स में 65.15% है। तो एज यूजुअल यदि small cap stock small cap fund है तो स्मॉल कैप में ज़्यादा एलोकेशन हो गई। पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो वन ईयर परफॉर्मेंस 16.83% का है, टू ईयर परफॉर्मेंस 55.83% का और थ्री ईयर परफॉर्मेंस 35.84% का है। आल्दो इस फंड का एंड सिंस इंसेप्शन 28.31% का है। ऑल्दो इस फंड का हमारे पास बहुत लंबा ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, but as for AMC, Canara Robeco AMC के ज़्यादातर फंड्स बहुत अच्छे टॉप परफॉर्मिंग होते हैं, इस कारण ये हमारी लिस्ट में है। रिस्क रेशियो देखें तो स्टैंडर्ड डिविएशन 26.74% है, जो कि हाई है और smallcap funds में ज़्यादातर होता ही है। बीटा 0.78% है, मतलब कि इसने अपने बेंचमार्क से कम वॉलेटिलिटी दिया है अपने फंड के टेन्योर में। आर स्क्वायर 0.94% है। शार्पे रेशियो बहुत ही हाई है, 1.05%। शार्पे रेशियो हमें बताता है कि, कि रिस्क एडजस्टेड रिटर्न क्या है, मतलब कि कितना कम रिस्क लेके कितना ज़्यादा रिटर्न दिया है, जो कि बहुत अच्छा है। पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो 0.15 है, जो कि काफ़ी लो है और यह जितना लो होता है उतना ही अच्छा होता है। इसका मतलब यह है कि जो फंड मैनेजर हैं उन्होंने फंड स्टॉक्स को लंबे समय तक होल्ड करके रखा है। इस फंड के फंड मैनेजर अजय खंडेलवाल हैं, जो कि 2021 से इस फंड के साथ में हैं। श्री दत्ता भंडवलदार इस फंड के साथ सिंस इंसेप्शन से।
नेक्स्ट फंड जो हमारी लिस्ट में है वो है quant smallcap fund. इस फंड का इंसेप्शन 1996 का है, मतलब यह 26 साल पुराना फंड है। ए यू एम 1700 करोड़ और एक्सपेंस रेशियो 2.67% है, जो कि थोड़ा हाई इंडस्ट्री एवरेज है। सेक्टर वाइज एलोकेशन देखें टॉप सेक्टर्स में तो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में 17.57%, फार्मा में 6.81%, इंडस्ट्रियल कैपिटल में 6.42%, बैंक्स में 6.19% एंड नॉन फेरस मेटल में 6.04%। नंबर ऑफ स्टॉक्स देखें तो 57 स्टॉक्स हैं। टॉप 5 स्टॉक्स में वेटेज 24.53% का है, टॉप 10 स्टॉक्स में वेटेज 38.95% का है एंड top 3 सेक्टर्स में वेटेज 24.11% का है। मार्केट के वाइज एलोकेशन देखें तो लार्ज कैप में 24.45% का एलोकेशन है, जो काफ़ी हाई है किसी स्मॉल कैप फंड के लिए, जो कि इसे थोड़ा लेस रिस्की बनाता है। मिड कैप स्टॉक में 1.24% है एंड स्मॉल कैप स्टॉक में 61.11% का एलोकेशन है। रिस्क रेशियोज देखें तो स्टैंडर्ड डिविएशन 32.72, 32.72, R square 0.83, beta 1.08 and Sharpe ratio 0.96 है। पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो देखें 0.72 टाइम्स है। फंड मैनेजर्स हैं संजीव शर्मा जो 2017 से मैनेज कर रहे हैं, वासव सहगल जो 2019 से इस फंड में और अंकित पांडे जो 2020 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं।
अगला फंड जो हमारी लिस्ट में है axis smallcap fund. इस फंड का इंसेप्शन 2013 में हुआ था। इसका ए यू एम 8,900 करोड़ है, जो कि हाई है, बट इतने हाई ए यू एम के बाद भी इस फंड ने कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस डिलीवर दिया है, इसी कारण ये अभी भी हमारी लिस्ट में बना हुआ है। एक्सपेंस रेशियो 2.04% है, जो कि इंडस्ट्री एवरेज के बराबर है। सेक्टर वाइज एलोकेशन देखें टॉप सेक्टर्स में तो केमिकल्स में 17.047%, हेल्थ केयर में 9.22%, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में 9.12%, ऑटोमो-, ऑटोमोबाइल में 7.49% है, फाइनेंशियल सर्विसेज में 7.09% का एलोकेशन है। नंबर ऑफ स्टॉक देखें तो 74% का वेल डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है।
टॉप फाइव स्टॉक में वेटेज 20.62 परसेंट, टॉप टेन स्टॉक में वेटेज 33.28 परसेंट और टॉप थ्री सेक्टर में 29 परसेंट का वेटेज है। मार्केट कैप वाइज एलोकेशन देखें तो लार्ज कैप स्टॉक्स में 34 percent, mid point three four percent, mid cap stocks में 4.43 परसेंट और स्मॉल कैप स्टॉक्स में 58.4 परसेंट का एलोकेशन है। रिस्क रेशियोज देखें तो स्टैंडर्ड डिविएशन 30.47 परसेंट है जो कि काफ़ी हाई है। बीटा पॉइंट सेवन सेवन है जो इस, इसका मतलब यह है कि ये फंड अपने बेंचमार्क से थोड़ा कम वोलेटाइल है। शार्पे रेशियो पॉइंट सिक्स थ्री है जो कि बाकी पीएफ से थोड़ा कम है। Portfolio turnover ratio again very low point one four है जो कि बाई एंड होल्ड की स्ट्रेटेजी बताता है। पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो वन ईयर में seven point three zero percent, three year में twenty three point nine four percent और फाइव ईयर में seventeen point two two percent, since inception twenty two point one seven percent का बहुत ही अच्छा रिटर्न डिलीवर किया है। फंड मैनेजर देखें तो अनुपम तिवारी हैं जो इस फंड के साथ 2016 से जुड़े हुए हैं।
यदि इन तीनों में से किसी एक फंड में मुझे इन्वेस्टमेंट करना होगा तो मैं canara robeco smallcap fund को चूज़ करूंगा, क्योंकि ये फंड भले नया है बट इसका एयूएम भी लिमिटेड रेंज में है और कैनरा रोबेको जो एएमसी है वो one of my favourite AMCs में से एक है, इसीलिए मैं कैनरा रोबेको एएमसी के साथ में जाऊंगा। स्मॉल कैप फंड जो होते हैं हमें तभी अच्छे रिटर्न देते हैं जब हम उनके साथ लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्टेड रहें। इसीलिए यदि आप स्मॉल कैप फंड से में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अपने एडवाइज़र डिस्ट्रीब्यूटर की हेल्प लें और किसी लॉन्ग टर्म गोल के लिए इन्वेस्टमेंट करें। यदि आपको म्यूचुअल फंड या किसी भी स्कीम से रिलेटेड स्टॉक्स इन्वेस्टमेंट या फिर इंश्योरेंस किसी भी इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट रिलेटेड डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर नीचे दिए हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। यदि इसी तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव videos आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। धन्यवाद।